Hello everyone, guys, my name is Vineet Kankre and I am your quant teacher at this wonderful channel IPMAT Wallah by PW. तो दोस्तों IPMAT ACE जो अपनी बैच चल रही है, जो कि फाउंडेशन बैच है, उसमें हम ऑलरेडी क्वांट के कई सारे टॉपिक देख चुके हैं, जैसे ratio, percentage, simple compound interest. आज जो हम एक फ्रेश अगेन अरिथमेटिक का टॉपिक देखने वाले हैं उसका नाम है profit loss discount. क्या होता है ये टॉपिक, कौन कौन सी वो चीज़ें जो आपको पता होना ज़रूरी। वैसे तो रोज़मर्रा की ज़िंदगी का टॉपिक है तो आपको ऑलमोस्ट सारी बातें पता होती है, लेकिन फिर भी हम जानेंगे गाइज इसमें कौन सी वो चीज़ें, कौन सी वो ट्रिक, कौन से वो कॉन्सेप्ट है जो ये टॉपिक आपके लिए बहुत ईजी कर सकता है। तो यस, इन सारी चीज़ों को अगर आप समझोगे तो profit and loss और ये टॉपिक अब आपको discount related question, selling price, mark price related question easy लगने शुरू हो जाएगा। तो आज का सेशन बड़ा important for profit loss discount topic. तो गाइज सबसे पहले तो देखो हम इसमें देखेंगे कि profit and loss की क्या कहानी है, कैसे ये सेलिंग प्राइस कॉस्ट प्राइस से जुड़ी हुई है। फिर दूसरी कहानी हम देखेंगे Discount की, जो कि बिल्कुल मार्क प्राइस से जुड़ी हुई है। मार्क प्राइस क्या होता है वो भी हम बात करेंगे गाइज, और साथ ही में बढ़िया से प्रैक्टिस क्वेश्चंस भी लेंगे। तो यस गाइज देखो सबसे पहले तो देखो profit and loss शुरू करने से पहले दो टाइप की प्राइस है जो आपको पता होना जरूरी है। एक है एसपी सेलिंग प्राइस, जिसको हम प्यार से क्या बोलेंगे अब इस टॉपिक में एसपी, और दूसरा है सीपी यानी कि कॉस्ट प्राइस। और वैसे तो आपको पता ही है यार कॉस्ट प्राइस मतलब क्या, जो मेरे जेब से गया। मान लो मैं ये पेन लाने गया और ये पेन आया सौ रुपए का, महंगा है वैसे, बट मान लो सौ रुपए का। तो गाइज मान लो अगर मैं सौ रुपए का ये पेन लेकर आया तो सौ रुपया तो मेरे जेब से गया ना, this is what my cost, cost price. और ये पेन लाके मुझे यूज नहीं करना है, मैंने बेचा, मैंने उसको बेचा एक सौ बीस रुपए में, तो जिस प्राइस पे मैं उसको बेच रहा हूँ that is called selling price. तो गाइस कॉस्ट प्राइस यानी जिस प्राइस पे मैं ला रहा हूँ, सेलिंग प्राइस यानी जिस प्राइस पे मैं बेच रहा हूँ। एंड अगेन गाइस अब मैंने यहाँ पे दो सिचुएशन आपको बता दी, एक कि मैंने सौ रुपए में लाया और एक सौ बीस में बेचा। और जब भी गाइस याद रहे, जब भी selling price is greater than cost price, ये सिचुएशन होती है प्रॉफिट की, ये सिचुएशन होती है प्रॉफिट की। सो गाइस प्रॉफिट कितना मिलेगा, profit is equal to selling price minus cost price. Profit is equal to what, selling price minus cost price. तो सेलिंग प्राइस है एक सौ बीस, कॉस्ट प्राइस है सौ रुपया, बीस रुपये ये का आपका प्रॉफिट, यानी सौ रुपये तो आपके ही थे ना यार एक सौ बीस में, वो तो आपकी ही जेब से गए थे। बीस ऊपर से आपके जेब में जो आ गए एक्स्ट्रा है ना, एक सौ बीस पे बेचने के बाद उसमें से सौ तो आपने रिकवर कर लिए, एक्स्ट्रा जो मार्जिन आया that is called profit. और प्रॉफिट वाली सिचुएशन कब होती है, जब selling price greater than cost price होती है। तो समझ गए होंगे गाइस आप, लॉस वाली सिचुएशन कब होगी। मान लो अगेन सौ रुपए का पेन एक सौ बीस रुपया छोड़ो, एक सौ दस रुपया छोड़ो, सौ रुपया छोड़ो, सौ रुपए में भी कोई लेने रेडी नहीं, फाइनली थक हार कर मैंने उसको नब्बे रुपए में किसी को बेच दिया है ना, किसी को बेच दिया। सो गाइज अगेन यहाँ पे क्या दिख रहा है आपको, selling price is less than cost price. Selling price अगर लेस देन कॉस्ट प्राइस होती है गाइज, इसको बोला जाता है लॉस की सिचुएशन। तो यस, ये मैंने कहा ना रोजमर्रा की जिंदगी का टॉपिक है, आपको पता है सारी चीजें। तो यस यहाँ पे मैं लॉस में हूँ, और कितना लॉस में हूँ तो अगेन गाइज देखो लॉस निकालने का formula selling price minus cost price is equal to loss. तो सौ रुपए की चीज अगर मैंने नब्बे में बेच दी तो मुझे लॉस हुआ दस रुपए का।
चमका गाइस। तो ये होता है एक बेसिक सा कॉन्सेप्ट। तो प्रॉफिट और लॉस ये जब भी आएगा पिक्चर में तो कॉस्ट प्राइस और सेलिंग प्राइस बाय डिफॉल्ट ये दो टर्मिनोलॉजी आपको दिखेगी। सेलिंग प्राइस यानी जिस प्राइस पे मैंने बेचा, कॉस्ट प्राइस यानी जिस प्राइस पे लाया था। जब भी सेलिंग प्राइस यानी बेचने वाली प्राइस ये खरीदने वाले कॉस्ट प्राइस से ज्यादा है तो प्रॉफिट है, और जब भी सेलिंग प्राइस कॉस्ट प्राइस से कम है तो लॉस है। अगेन, और इन दोनों का क्या रिलेशन है, बराबर selling price cost price profit का क्या रिलेशन है, selling price cost price loss का क्या रिलेशन है, हमने देख लिया। सेलिंग प्राइस में से कॉस्ट प्राइस माइनस कर लो गाइस, बराबर। अच्छा यहाँ पे उल्टा हो गया है, cost price minus selling price, loss उल्टा हो जाता है ना, क्योंकि यहाँ पे क्या बड़ा होता है, कॉस्ट प्राइस बड़ी होती है। तो अगर यहाँ पे कॉस्ट प्राइस बड़ी होती है तो cost price minus selling price is loss. तो कॉस्ट प्राइस, हालांकि लिखा मैंने वैल्यू बराबर है, कॉस्ट प्राइस कितनी थी हंड्रेड, बराबर हंड्रेड लिखा है, सेलिंग प्राइस नाइन्टी, हमें दस का लॉस मिला। तो गाइस प्रॉफिट की सिचुएशन में आपको पता है सेलिंग प्राइस बड़ी होती है, इसलिए हम प्रॉफिट कैसे लिखते हैं, selling price minus cost price. Selling price में से कॉस्ट प्राइस गया, मिल गया ऊपर का जो भी मार्जिन है प्रॉफिट। अगेन यहाँ पे कॉस्ट प्राइस बड़ी होती है तो हम लॉस कैसे निकालेंगे, cost price minus selling price, ठीक है। तो चलो गाइस अब यहाँ तक तो कहानी क्लियर है। अब मुझे बताओ, यहाँ तक तो कहानी आपको समझ गई होगी। अब मैं आपको बता रहा हूँ कि एक फॉर्मूला हमने लिखा, क्या लिखा हमने formula, profit is equal to selling price minus cost price. इसी को मैं रीमॉडिफाई करूँ, रीडिजाइन करूँ। कॉस्ट प्राइस इधर अगर आ गया, कॉस्ट प्राइस उधर क्या है माइनस है, इधर आके प्लस हो जाएगा, इधर आके प्लस हो जाएगा। तो हमें एक फॉर्मूला ये भी, हालांकि ये कोई अलग फॉर्मूला नहीं है, जो अभी हमने यहाँ लिखा था profit is equal to SP minus CP, है ना, वो उसी को हमने रीमॉडिफाई किया है। तो कॉस्ट प्राइस इधर आके प्लस हो गया, CP plus profit is SP. Guys दूसरा फॉर्मूला हमने क्या लिखा था, cost price minus selling price is loss, बराबर। लॉस के केस में कॉस्ट प्राइस बड़ी होती है तो cost price minus selling price is loss. इसी को गाइस अगर मैं सेलिंग प्राइस माइनस है उधर जाके प्लस हो गया एंड लॉस प्लस है इधर आके माइनस हो गया, मतलब समझ रहे हो मैंने दोनों फॉर्मूला को किसके फॉर्म में लिख दिया, selling price is equal to, selling price is equal to, दोनों फॉर्मूला, यहाँ profit is equal to SP minus CP, यहाँ loss is equal to CP minus SP. तो यहाँ मैंने एक साइड का प्लेटफॉर्म सेम कर दिया, यानी एक साइड में मैंने सेलिंग प्राइस को फिक्स कर दिया, तो दूसरे साइड में क्या रिलेशन बना आपने देख लिया, खत्म। यहाँ पे गाइज सेलिंग प्राइस को एज इट इज रखा, बस ये माइनस कॉस्ट प्राइस इधर आके प्लस हो गया, तो कॉस्ट प्राइस प्लस प्रॉफिट, ये मिल गया फर्स्ट फॉर्मूला। अगेन ये कैसे काम आएगा अब मैं आपको प्रॉपर एग्जांपल से बताऊंगा, ठीक है। अगेन गाइज दूसरी सिचुएशन देखो, CP minus SP is loss, but मुझे एसपी के फॉर्म में कन्वर्ट करना है तो माइनस एसपी उधर जाके प्लस हुआ, लॉस इधर आके माइनस हो गया। सो गाइज आपको एक चीज मिल गई है CP plus profit is SP, दूसरी चीज मिल गई है CP minus loss is SP. Sir ये तो पता ही है यार, इतना क्या इसमें। गाइज बताता हूं बताता हूं एग्जाम्पल के फॉर्म में देखेंगे। अब मान लो एक आर्टिकल है जिसको मैंने बेच दिया, कितने में बेचा, दो सौ रुपए में। एक आर्टिकल को मैंने दो सौ रुपए में बेचा और ये बेचने के बाद गाइज मुझे हुआ है दस परसेंट का मुनाफा, दस परसेंट का प्रॉफिट गेन। तो बताओ मेरी कॉस्ट प्राइस क्या रही होगी।
मेरी कॉस्ट प्राइस क्या रही होगी। अब मेजोरिटी स्टूडेंट पता है क्या करेंगे यहाँ पे, मेजोरिटी स्टूडेंट यहाँ पे करेंगे सर देखो प्रॉफिट इस पे अप्लाई कर दो, टेन परसेंट ऑफ टू हंड्रेड आपने हमको परसेंटेज समझाया गाइस, चमका है एकदम अच्छी से समझाया सर हमको, तो टेन परसेंट ऑफ टू हंड्रेड लेना हमें मालूम है बीस, तो दो सौ में से बीस गया एक सौ अस्सी। मुझे पता है आप में से जो भी ये वीडियो देख रहे हो एक सौ अस्सी आपके मन में आया होगा, और अगर आया होगा तो मन को वही रोक दो क्योंकि गलत है गाइस। पता है क्या गलत है? आप बोलोगे सर कहाँ गलत है, टेन परसेंट ऑफ दो सौ बीस ही तो होता है, टेन परसेंट ऑफ टू हंड्रेड क्या होता है बीस, ट्वेंटी ही तो होता है। सर टेन परसेंट ऑफ टू हंड्रेड भी गलत नहीं, फिर गलत कहाँ हुआ, गलत कहाँ हुआ? और एसपी से अगर मुझे सीपी निकालना है तो माइनस ही करूंगा ना कि भाई दो सौ में से बीस गए, एक सौ अस्सी की चीज़ हुई होगी, हमने दो सौ में बेचा इसलिए प्रॉफिट है, तो माइनस ही करना पड़ेगा। नहीं गाइज, यह बात करेक्ट वैल्यू की नहीं है, बात प्लस माइनस की नहीं है, बात है कि आपने ये प्रॉफिट परसेंट अप्लाई किस पे किया, आपने प्रॉफिट परसेंट अप्लाई किया सेलिंग प्राइस पर, यह गलत हो गया, यह गलत हो गया क्योंकि profit and loss का सबसे फर्स्ट रूल कि प्रॉफिट परसेंट और loss percent should always be applicable, should always be applicable on, on cost price. जब भी क्वेश्चन साइलेंट है, कुछ नहीं बोल रहा है, ठीक है, तो आपको मान लेना होगा कि प्रॉफिट परसेंट और लॉस परसेंट सीपी पे ही अप्लाई होता है। और ये हम अजम्पशन नहीं, ये प्रैक्टिकल है, ये दुनिया करती है। आप कहीं पर भी किसी भी ट्रेडर को मिलो, वो अपना प्रॉफिट और लॉस अपने कॉस्ट पे ही निकालता है, ठीक है। हाँ, अगर किसी क्वेश्चन में उसने सामने से बोल दिया कि भाई मेरा जो सेल्समैन है या मैं जो हूँ, मैं अपना Profit Loss सेलिंग प्राइस पे निकालता हूँ, अगर क्वेश्चन खुद बोल रहा है गाइस कि मैं अपना Profit Loss सेलिंग प्राइस पे निकालता हूँ, तो उसको रिस्पेक्ट करो, उसको रिस्पेक्ट करो, क्रॉस मत करो। अगर क्वेश्चन सामने से बोल रहा है कि एक ट्रेडर है जो अपना प्रॉफिट परसेंट सेलिंग प्राइस पे निकाल रहा है, ठीक है, अपना लॉस परसेंट सेलिंग प्राइस पे निकाल रहा है, ठीक है, रिस्पेक्ट करो, फॉलो करो। लेकिन अदरवाइज अन्यथा अगर क्वेश्चन ने कुछ नहीं बोला तो बाय डिफॉल्ट आपका प्रॉफिट और लॉस परसेंट हमेशा किस पे अप्लाई होगा गाइस, सीपी पे। तो यहाँ पे सबसे बड़ी मिस्टेक क्या हो गई, यहाँ पे आपको सेलिंग प्राइस दी थी दो सौ, प्रॉफिट परसेंट दिया था दस परसेंट, कॉस्ट प्राइस पूछा था, जिन्होंने वन एटी आंसर बोला उन्होंने ये गलती कर दी कि प्रॉफिट परसेंट सेलिंग प्राइस पे निकाल लिया। तो प्रॉफिट परसेंट किस पे निकालोगे, कॉस्ट प्राइस पे। अब आप बोलोगे सर लेकिन कॉस्ट प्राइस तो पता नहीं, अरे तो कॉस्ट प्राइस नहीं पता इसलिए तो ये रिलेशन बताया था, याद आया? मैंने कहा ना ये कब काम आएगा, अब काम आएगा। सो जब जब आपको कॉस्ट प्राइस नहीं पता गाइस, कॉस्ट प्राइस नहीं पता, मन ही मन हंड्रेड ले लो। आपने देखो प्रॉफिट के केस में क्या रिलेशन सीखा है, CP plus profit is SP. Loss के केस में क्या सीखा है, CP minus loss is SP. अब लॉस की बात बाद में करेंगे, अभी हम प्रॉफिट वाली सिचुएशन में देखो यहाँ प्रॉफिट दिया है तो CP plus profit is SP. अब सीपी मुझे हंड्रेड मैंने एज्यूम किया।
एज्यूम कर लो, क्योंकि हमें पता है ना ये प्रॉफिट परसेंट किस पे अप्लाई होगा, ये प्रॉफिट परसेंट हमेशा सीपी पे। तो गाइज अब सीपी मुझे कुछ तो लेना पड़ेगा, मैंने ले लिया हंड्रेड, सबसे बेस्ट हंड्रेड है। ये हमने परसेंटेज में भी सीखा है कि जब भी चीज़ें परसेंटेज में है तो अजम्पशन हमेशा हंड्रेड मान लो, सो दैट उस पर परसेंट ईजिली अप्लाई होता है। तो अब प्रॉफिट परसेंट है टेन, अब ये ऐड करना है तो टेन परसेंट किस पे अप्लाई होगा, सीपी पे। सो हंड्रेड का टेन परसेंट टेन ही हुआ। देखो हंड्रेड लेने का फायदा, हंड्रेड का टेन परसेंट टेन ही होगा, ट्वेंटी परसेंट ट्वेंटी होगा, आठ परसेंट आठ ही होगा, है ना। तो गाइज अब दोनों का एडिशन आया एक सौ दस। बट मुझे बताओ गाइज ये पूरा स्ट्रक्चर मेरा कौन सा स्ट्रक्चर था, अजम्पशन से बना हुआ ना। ऑफकोर्स उस पर मैंने प्रॉफिट परसेंट एक्चुअल अप्लाई किया जो दिया था, लेकिन ये जो सारी फिगर बनी है अजम्पशन वाली बनी है। और अब अजम्पशन से रियलिटी में हम कंपेयर करेंगे using lord unitary method. Unitary method guys है ना, जो क्वांट की जान है, तो वो हम कैसे बोलेंगे, हम यहाँ पे अजम्पशन वर्सेस एक्चुअल में यूनिटरी मेथड कर देंगे। हम बोलेंगे यार मेरे हिसाब से सेलिंग प्राइस कितना आया जो मैंने एज्यूम किया एक सौ दस, लेकिन एक्चुअल में कितना दिया है दो सौ। तो मेरे हिसाब से जो सेलिंग प्राइस एक सौ दस है, रियल में अगर वो दो सौ है तो मेरे हिसाब से जो कॉस्ट प्राइस हंड्रेड है गाइज, रियल में कितना, मुझे कॉस्ट प्राइस पूछा था ना, तो मेरे हिसाब से कॉस्ट प्राइस हंड्रेड। ये देखो ये स्ट्रक्चर में मेरे पास सब चीज़ें हैं, सेलिंग प्राइस भी है कॉस्ट प्राइस भी है, बट ये अजम्पशन वाला है क्योंकि मैंने कॉस्ट प्राइस एज्यूम की इसलिए सेलिंग प्राइस भी अजम्पशन वाली मिली। तो अजम्पशन से एक्चुअल में कैसे कन्वर्ट करेंगे, यूजिंग यूनिटरी मेथड। मेरे हिसाब से अजम्पशन वाली सेलिंग प्राइस है एक सौ दस जो एक्चुअल में दो सौ है, तो मेरे हिसाब से अजम्पशन वाली कॉस्ट प्राइस हंड्रेड एक्चुअल में कितना, खत्म, क्रॉस मल्टीप्लाई करो। ऐसी चीज़ें आप पहले कर चुके हो, तो हम देख चुके हैं। यूनिटरी मेथड में हमेशा क्या होता है, ये इतना तो वो कितना, क्रॉस मल्टीप्लीकेशन कर लेना होता है। सो एक्स आपको कितना मिला गाइस, टू थाउजेंड अपॉन इलेवन हो गया। तो ये हुआ वन एट नाइन पे zero eight, again one eight one eight, तो ये आया आपका फाइनल आंसर one eighty one point eight one eight one eight one eight one eight one. चमका गाइस, किसी को कोई भी डाउट होगा बिंदास कमेंट करना, बिंदास कमेंट करना, ठीक है। सो यहाँ पर देखो इलेवन वन जार बराबर, फिर नाइन पे जीरो एटी एट, वापिस एट जार है ना, फिर टू पे जीरो वापिस वन, वापिस एट पे नाइन पे जीरो एटी एट, तो one eighty one point eight one eight one eight one eight one ये आपका फाइनल आंसर। और यही क्या है, कॉस्ट प्राइस, क्योंकि मैंने क्या बोला था, अगर एक सौ दस एज्यूम सेलिंग प्राइस एक्चुअल में दो सौ है तो एज्यूम कॉस्ट प्राइस हंड्रेड एक्चुअल में एक्स के बराबर, और ये एक्स का आंसर आया है। फिनिश गाइस। और अगेन ये आया, ये मैंने आपको जो रूल बोला था profit and loss percent should always be applicable on CP, ये आपने देखा profit percent and loss percent हमेशा सीपी पे अप्लाई होंगे, when ever question is silent हमेशा सीपी पे। हाँ, और मैंने एक चीज ये भी बोल दी, सामने से क्वेश्चन बोल रहा है कि एक ट्रेडर अपना profit loss परसेंट एसपी पे निकालता है, एसपी पे, तो उस क्वेश्चन में उसको रिस्पेक्ट करो, अदरवाइज नहीं अगर कुछ भी बोला तो हमेशा सीपी पे। चलो अब ये आपने देखी प्रॉफिट वाली सिचुएशन, सर लॉस वाली भी बता दो एक। चलो अब इस बार मैं अगेन सेलिंग प्राइस दो सौ ले रहा हूँ, इस बार मैं लॉस <coughs> टेन परसेंट ले रहा हूँ, सेम, बस प्रॉफिट की जगह लॉस ले लिया, सीपी पूछा। बट अगेन मैंने कहा है लॉस परसेंट भी किस पे अप्लाई होगा, सीपी पे, बट सीपी नहीं पता, लेकिन हमें लॉस और सीपी और एसपी का एक रिलेशन पता है। जैसे प्रॉफिट अब दिमाग में आया, प्रॉफिट क्वेश्चन में आया, ये स्ट्रक्चर, ये ढांचा आपके दिमाग में आ जाना चाहिए, CP plus profit is SP. उसी तरह गाइस अगर लॉस आया तो ये ढांचा आपके दिमाग में आ जाना चाहिए, CP minus loss is SP. Again जब जब सीपी नहीं पता हंड्रेड ले लो, क्योंकि उस पर लॉस परसेंट है टेन, वो अप्लाई करना इजी हो जाएगा। सो टेन परसेंट ऑफ हंड्रेड टेन, लेकिन इस बार माइनस करना है तो नाइन्टी आया। प्रॉफिट में हमेशा क्या होता है ढांचा प्लस, बराबर, एंड लॉस में माइनस। तो गाइज इस बार हमें माइनस करना है तो ये आ गया नाइन्टी, खत्म। अगेन गाइज ये स्ट्रक्चर क्या बना, अजम्पशन वाला, अजम्पशन, और अजम्पशन में मेरे को सब पता है, cost price, selling price, proper loss percent apply करने के बाद, बट ये एज्यूम, एज्यूम्ड है, है ना। तो अजम्पशन के हिसाब से सेम वही unitary method, assumption versus actual. तो अजम्पशन के हिसाब से मेरी सेलिंग प्राइस नाइन्टी है, जो एक्चुअल में मुझे दो सौ दी गई है। तो अजम्पशन के हिसाब से जो मेरी कॉस्ट प्राइस है, जो मुझे निकालना है एक्चुअल में कितना, जो मैंने एक्स ले लिया, खत्म गाइस, क्रॉस मल्टीप्लाई कर लो। सो ये ninety x is equal to twenty thousand, so zero से जीरो कटा, x is equal to two thousand upon nine, x is equal to two thousand upon nine, again nine two jar eighteen, two पे जीरो लिया, nine to jar eighteen, nine to jar eighteen, nine to jar two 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 two, समझा गाइस? तो ये two twenty two point two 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 two, और ये एक्स मतलब ही क्या है, मेरी एज्यूम कॉस्ट प्राइस हंड्रेड एक्चुअल में कितनी, तो ये एक्चुअल कॉस्ट प्राइस है। तो बस यार profit loss, selling price, cost price का यही रिलेशन है, दो ही ढांचे याद रखना है। प्रॉफिट के केस में CP plus profit is SP, loss के केस में CP minus loss is SP. जब नहीं कुछ भी आपको सीपी पता है, क्योंकि प्रॉफिट और लॉस परसेंट किस पे अप्लाई होगा, सीपी पे, लेकिन अगर आपको सीपी ही नहीं पता तो हंड्रेड ले लो, जो भी है प्रॉफिट की सिचुएशन तो ये ढांचा, लॉस की है तो वो ढांचा, उससे आपको सेलिंग प्राइस मिलेगी। बट ये हुआ अजम्पशन वाली, है ना, तो अजम्पशन की सेलिंग प्राइस एक्चुअल में इसके बराबर है, तो कॉस्ट प्राइस जो अजम्पशन वाली है हंड्रेड वो किसके बराबर। और इसी तरह profit and loss में आप अजम्पशन अजम्पशन वाली जो मेथड है उससे कई सारे कॉम्प्लिकेटेड से कॉम्प्लिकेटेड क्वेश्चन भी कर सकते हो। आप में से बहुत स्टूडेंट बोलोगे सर हमने तो profit and loss पढ़ा है, लेकिन उसमें तो डायरेक्ट फॉर्मूला भी होता है, profit loss cost price selling price का डायरेक्ट फॉर्मूला भी होता है। गाइस ट्रस्ट मी, फॉर्मूला आपको एक डायरेक्ट क्वेश्चन में काम आ जाएगा कि बस इसी तरह एसपी दे दिया है, प्रॉफिट दे दिया है, सीपी पूछा है, या एसपी देकर लॉस देकर सीपी पूछा है, डायरेक्ट क्वेश्चन में काम आ जाएगा। लेकिन क्वेश्चन ने थोड़ी भी लैंग्वेज घुसा दी, गुगली डाल दी, सिचुएशन दे दी, तो गाइस फॉर्मूला फेल हो जाएगा। लेकिन ये अजम्पशन वाला अप्रोच जो है ना, कि अजम्पशन से पहले सारी अपनी दुनिया बनाओ, क्वेश्चन ने जो जो चीज़ें बोली है वो पहले अजम्पशन से बनाओ और उसको रियलिटी में कंपेयर करो यूजिंग यूनिटरी मेथड। ये आपको हर क्वेश्चन कॉम्प्लिकेटेड से कॉम्प्लिकेटेड क्वेश्चन में भी काम आ जाएगा।
ये इतना तो वो कितना, अजम्पशन वाली वैल्यू रियल में इतनी, तो अजम्पशन वाली वैल्यू जो हमें निकालना है, जो हमारी आ चुकी है अजम्पशन में, वो रियल में कितनी, जैसे हमने कॉस्ट प्राइस के लिए किया। ये थीम है इस profit and loss का, है ना। और ये ढांचे भी कैसे बने आपने देखे, बेसिक फॉर्मूला से जो आपको back of the mind, subconscious mind में, रोजमर्रा की जिंदगी में पता है कि प्रॉफिट यानी एसपी माइनस सीपी, लॉस यानी सीपी माइनस एसपी, उसी को रीमॉडिफाई करके ये बना और यही स्ट्रक्चर है इस टॉपिक की जान। अब यहाँ पे गाइस प्रॉफिट परसेंट दिया था, लॉस परसेंट दिया था, आपने निकाल लिया। कई बार ऐसा भी हो सकता है क्वेश्चन आपको प्रॉफिट परसेंट निकालने बोले या लॉस परसेंट निकालने बोले, कोई दिक्कत नहीं। प्रॉफिट परसेंट का फॉर्मूला होगा guys actual profit in terms of rupees, है ना। अभी अब, अब जो हमने दो एग्जांपल देखे थे उसमें Profit Loss परसेंट दिया था, बट अगर Profit Loss परसेंट नहीं दिया है तो profit in terms of rupees upon CP into hundred, ये रहेगा प्रॉफिट परसेंट का फॉर्मूला। अरे परसेंटेज में आप सीखे हो ना, जिसके भी परसेंट निकालना है वो न्यूमरेटर में, तो प्रॉफिट के परसेंट निकालना है प्रॉफिट न्यूमरेटर में आ जाएगा। और मैंने आपसे बार बार कहा है कि प्रॉफिट और लॉस परसेंट के लिए जो बेस प्राइस होती है वो कौन सी होती है, कॉस्ट प्राइस। तो इसीलिए यहाँ डिनोमिनेटर में हमेशा कॉस्ट प्राइस आएगी इंटू हंड्रेड, तो फिक्स है परसेंट निकालना है तो। अब लॉस परसेंट आप ही बता दो, लॉस अगर निकालना है लॉस का परसेंट, तो जो लॉस है in terms of rupees numerator में, बेस प्राइस तो सीपी होगी डिनोमिनेटर में into hundred, that's it guys. तो I hope आपको समझ गया होगा। अब एक दो क्वेश्चन करते हैं और फिर मार्क प्राइस और Discount की चीजों को भी समझते हैं। कम ऑन गाइस, देख लो। Find the selling price of a watch if two salesman claim to make a 20% profit on each, one calculating on cost price while another calculating on selling price. Guys देखो, दो सेल्समैन है, सेल्समैन वन, सेल्समैन टू, दो सेल्समैन है, दोनों ने आपको क्वेश्चन है तो पहले क्या बोला है, find the selling price of watch, watch की सेलिंग प्राइस आपको निकालनी है। चलो बहुत बढ़िया, सेलिंग प्राइस निकालनी है। If two salesman claim to make, दो सेल्समैन है, दोनों ने क्लेम किया कि वो 20% प्रॉफिट बना रहे हैं। दोनों ने क्या बोला है, मेरे को 20% प्रॉफिट है, ये भी बोल रहा है मेरे को 20% प्रॉफिट है, लेकिन ठीक है, one calculating on cost price, मान लो ये पहला वाला जो है ना वो कॉस्ट प्राइस पे निकालता है, जो कि पूरी दुनिया निकालती है, गो विद, पूरी दुनिया यही करती है, go with the flow, cost price पे अपना प्रॉफिट निकालती है, तो ये कुछ अलग नहीं कर रहा है। लेकिन अनदर ऑन सेलिंग प्राइस, दूसरा जो सेल्समैन है वो अपना प्रॉफिट सेलिंग प्राइस पे निकालता है, दूसरा जो सेल्समैन है वो अपना प्रॉफिट सेलिंग प्राइस पे निकालता है। और मैंने कहा अगर क्वेश्चन ने सामने से बोला है कि एक बंदा है जो अपना प्रॉफिट सेलिंग प्राइस पे निकाल रहा है तो उसको रिस्पेक्ट करो, है ना। नहीं बोलता तो हम सबका कॉस्ट प्राइस पे लेते, लेकिन बोला है तो एक का सीपी एक का SP. Now the difference in profit earn is rupees 160। So guys दोनों के प्रॉफिट में डिफरेंस आया है, डिफरेंस इन प्रॉफिट क्वेश्चन ने दे दिया है रुपीज 160। ठीक है, अब ऑफकोर्स यार दोनों ने बोला है हमको 20% 20% का फायदा हुआ है, दोनों ने सेम प्रॉफिट बोला है, लेकिन डेफिनेटली आपको मालूम है ना कि ये 20% सीपी पे निकल के निकला है, ये 20% एसपी पे काउंट हुआ है, तो दोनों में एक्चुअल डिफरेंस रहेगा और वो डिफरेंस कितना क्वेश्चन ने एक्चुअल वाला दे दिया है 160। अब देखो फॉर्मूला से जाते हैं ना ऐसे क्वेश्चन में एकदम ब्लैंक हो जाते हैं यार कहाँ से स्टार्ट करें, है ना। बेसिक सेलिंग प्राइस दे दी, प्रॉफिट दे दी, सीपी निकालना है तो वहाँ फॉर्मूला काम आ गया, बट ऐसे एग्जाम में थोड़ी आते हैं क्वेश्चन, एग्जाम में क्वेश्चन ऐसे आते हैं। तो यहाँ पर अब आपको देखो अजम्पशन वर्सेस रियलिटी वाला अप्रोच कितना काम आएगा। हम जितनी बातें दी है अजम्पशन की दुनिया में बना लेंगे और उसको फिर रियलिटी, देखो रियल के लिए भी हमें क्वेश्चन ने एक हिंट दे रखा है कि actual real difference between profit is rupees one sixty. तो रियल डिफरेंस अगर 160 है तो आखिरी में हम यूनिटरी मेथड ले लेंगे कि हमारे हिसाब से प्रॉफिट डिफरेंस इतना, जो रियल में इतना है, तो जो उसने पूछा है हमारे हिसाब से वो एक्चुअल में कितना। Don't worry, don't worry, orally नहीं समझेगा तो वापस मैं आपको प्रॉपर समझा रहा हूँ, ध्यान दो। सो, अब तक तो कुछ नहीं, गिवन डेटा लिखा है गाइस, दो सेल्समैन है, एक अपना प्रॉफिट सीपी पे निकालता है, एक एसपी पे निकालता है, दोनों ने बोला है मुझे 20-20% का प्रॉफिट हुआ है, लेकिन डेफिनेटली दोनों अलग अलग चीज़ पे निकाल रहे हैं, इसलिए उनमें डिफरेंस आएगा और वो एक्चुअल डिफरेंस है 160। क्वेश्चन ने सेलिंग प्राइस निकालने बोला है, लेकिन एक बेहतरीन लाइन आखिरी में दे दी है, selling price being same in both the case, यानी इतना पक्का है गाइस जो इस बंदे की सेलिंग प्राइस है वही इसकी सेलिंग प्राइस है। ये सबसे शानदार है, पहले की जो सेलिंग प्राइस है वही दूसरे बंदे की सेलिंग प्राइस है, ये सबसे बड़ी हिंट है। तो चलो गाइस अब मैं शुरुआत कर रहा हूं यहां से। मैं अब देखो ये अपना प्रॉफिट किस पे निकालता है, सीपी पे, और मुझे पता है प्रॉफिट के केस में फॉर्मूला क्या होता है, CP plus profit is SP. Profit के केस में ये अभी हमने देखा था CP plus profit is SP. अब ये सीपी पे निकालता है तो मुझे इसका सीपी कुछ तो लेना होगा 100, है ना, तभी तो मैं ये परसेंट अप्लाई कर पाऊंगा। तो परसेंट है 20%, तो 20% ऑफ 100 20 ही होता है फॉर्मेलिटी। तो सेलिंग प्राइस मिली 120। एंड गाइज अब मैं आपको याद दिला दूं, क्वेश्चन ने क्या बोला है, दोनों की सेलिंग प्राइस सेम है, तो अगर पहले बंदे की सेलिंग प्राइस 120 निकली है तो दूसरे बंदे की भी सेलिंग प्राइस कितनी है, 120। और यार इसका तो बहुत बढ़िया काम है, ये अपना प्रॉफिट किस पे निकालता है, सेलिंग प्राइस पर। गाइज मुझे इस बंदे की सेलिंग प्राइस पता है 120, उसका प्रॉफिट परसेंट भी पता है 20%, और ये भी मालूम है कि ये 20% किस पे अप्लाई करता है, सेलिंग प्राइस पर, जो कि उसकी 120 है, क्योंकि दोनों की अगर ये सेलिंग प्राइस 120 तो उसकी भी 120 लेना होगा, ये क्वेश्चन की कंडीशन है। तो गाइस 20% ऑफ 120, 0 0 0 0 कटा 24 रुपया। तो गाइस खेल खत्म। एज पर माय अजम्पशन, देखो ये मेरी पूरी अजम्पशन की दुनिया है, एज पर माय अजम्पशन मेरे लिए प्रॉफिट का डिफरेंस कितना, क्योंकि क्वेश्चन ने सबसे शानदार हिंट क्या दी है, actual real difference between profit, दोनों बंदों के प्रॉफिट का रियल डिफरेंस जो कि 160 है, वो तो क्वेश्चन के हिसाब से ना, रियल में एक्चुअल में मेरे हिसाब से कितना है। एज पर माय अजम्पशन देखो पहले वाले को प्रॉफिट हो रहा है 20 रुपए का, ये रहा, दूसरे वाले को प्रॉफिट हो रहा है 24 रुपए का, ये रहा, तो डिफरेंस कितना आया, डिफरेंस कितना आया गाइस, डिफरेंस आया 4 रुपए का।
समझ गया, दूध का दूध पानी का पानी। फर्स्ट वाले को बीस रुपए का डिफरेंस हो रहा है, प्रॉफिट हो रहा है, सेकंड वाले को चौबीस का, तो डिफरेंस प्रॉफिट आया है चार रुपए का। सो बस गाइज ये चार रुपए का डिफरेंस तो मेरे हिसाब से ना आखिरी में हम क्या करेंगे, अजम्पशन वर्सेस एक्चुअल में unitary method. So as per my assumption difference is four, जो कि एक्चुअल में एक सौ साठ रुपए के बराबर है, जो कि एक्चुअल में एक सौ साठ रुपए के बराबर है। तो उसने पूछा है find the selling price. Selling price हमारी क्या है, एक सौ बीस, एक सौ बीस है ना, दोनों में सेम ही लेना था हमें, देखो सेम लिया, तो ये बोलो या <laughs> सॉरी ये बोलो सेलिंग प्राइस कितना आएगा एक सौ बीस, एक्चुअल में कितना, cross multiplication four x is equal to one sixty into one twenty है ना, यूनिटरी मेथड में हमेशा क्रॉस मल्टीप्लाई करो। So x is equal to one sixty into one twenty upon four, तो फोर ने यहाँ डिवाइड कर दिया, फोर्टी ट्वेल्व फोर ज़ार फोर्टी एट, दो जीरो बोनस, ये आ गया आपका actual selling price of both salesman forty eight hundred, option D. चमका गाइस, इसीलिए मैं बोल रहा हूँ, अब स्टार्टिंग में जिनके दिमाग में डाउट था सर फॉर्मूला क्यों नहीं बता रहे हो, भाई फॉर्मूला लिमिटेड क्वेश्चन में आपको काम आएगा, जिसकी जरूरत भी नहीं है, बिना फॉर्मूला के भी हम देखो ये चीजें निकाल लिए थे, अजम्पशन वर्सेस एक्चुअल। बट ये इसमें अगर आप मास्टर बन गए कि अजम्पशन से एक ढांचा बना लो, फिर मेरे हिसाब से इतना एक्चुअल में दो सौ है तो मेरे हिसाब से हंड्रेड एक्चुअल में कितना, ये हमने कॉस्ट प्राइस के लिए यूज किया था। वही चीज देखो ऐसे बड़े बड़े क्वेश्चन में भी सेम थॉट प्रोसेस, जो जो उसने बोली हमने अजम्पशन से बना लिया और उससे हमने रियल वैल्यू निकाल ली यूजिंग यूनिटरी मेथड। उसने बोला था दो बंदे, एक बीस दूसरा भी बीस परसेंट प्रॉफिट, एक सीपी पे दूसरा एसपी पे, तो जो सीपी पे निकालता है उसका सीपी हंड्रेड ले लिया, सो that उसका प्रॉफिट परसेंट बीस परसेंट अप्लाई करूँ, सो कितना हो गया ये हंड्रेड प्लस ट्वेंटी एक सौ बीस, तो यानी वो बीस परसेंट बीस रुपए का प्रॉफिट कमा रहा है और एक सौ बीस उसकी सेलिंग प्राइस है। अब क्वेश्चन ने बोली थी दोनों की सेलिंग प्राइस सेम है, तो जो इसकी सेलिंग प्राइस वही इसकी सेलिंग प्राइस, और ये बंदा तो अपना प्रॉफिट जो है बीस परसेंट सेलिंग प्राइस पे ही निकालता है, निकाल लो बीस परसेंट ऑफ एक सौ बीस चौबीस। तो यार मेरे हिसाब से पहले को बीस का प्रॉफिट दूसरे को चौबीस का प्रॉफिट, तो डिफरेंस आया चार का, तो मेरे हिसाब से चार ना, जो एक्चुअल में वन सिक्सटी है, तो अगर चार ये वन सिक्सटी रुपीज के बराबर है तो एक सौ बीस किसके बराबर है, क्योंकि क्वेश्चन ने क्या पूछा है सेलिंग प्राइस, तो मेरे हिसाब से जो सेलिंग प्राइस एक सौ बीस है वो किसके बराबर, एक्स, और एक्स आया फोर्टी एट हंड्रेड क्रॉस मल्टीप्लीकेशन के बाद। चलो गाइस कम ऑन, ये क्वेश्चन करेंगे फिर मार्क प्राइस Discount <laughs> समझेंगे। In a certain store the profit is three twenty percent of the cost. उसने बोल दिया भाई प्रॉफिट जो है ना वो three twenty percent of the cost है, तो अगेन इसके लिए मुझे कॉस्ट लेना पड़ेगा, तो कॉस्ट मैं ले लेता हूँ हंड्रेड। देखो ये ओरिजिनल सिचुएशन जहां मैंने कॉस्ट ले लिया हंड्रेड, अब इसमें प्रॉफिट बोल दिया है, प्रॉफिट हमेशा हम क्या करते हैं ऐड करते हैं, प्रॉफिट हमेशा ऐड करते हैं, CP plus profit is SP, ये ढांचा भूले तो नहीं ना। अब जब जब सीपी नहीं पता हमें हंड्रेड लेना है, ठीक है, क्योंकि उस पर परसेंट अप्लाई करना इजी हो जाता है। प्रॉफिट three twenty percent of cost बोला है, अगर नहीं भी बोलता ऑफ कॉस्ट तो हमें पता है, अगर वो सिर्फ बोलता प्रॉफिट तीन सौ बीस परसेंट है, तीन सौ बीस परसेंट प्रॉफिट हम किस पे अप्लाई करते हैं, कॉस्ट पे ही।
जो कि रूल है, बट उसने बोल भी दिया। चलो तो 320 परसेंट ऑफ 100 कितना होता है? 320। यही तो फायदा है 100 लेने का। 100 पे कोई भी परसेंट अप्लाई करो वैल्यू सेम मिलती है। कितना भी परसेंट ऑफ 100 लो उतना ही वैल्यू मिलता है। 10% ऑफ 100 10, 59% ऑफ 100 59, 320% ऑफ 100 320। तो मुझे बताओ सेलिंग प्राइस कितनी मिली? 420। चलो ये हुई फर्स्ट सिचुएशन। नाउ अब देखो क्वेश्चन ने क्या बोला है, सेकंड सिचुएशन में क्या हो रहा है। If cost is increase by 25%, ये जो आपका कॉस्ट है ये 25% से बढ़ा, 25% से बढ़ा। अब मुझे बताओ 100 का 25% 25 ही तो होता है, तो न्यू कॉस्ट कितना मिला? न्यू सीपी हमें मिल गया 100 प्लस 25, क्योंकि हमें मालूम है 25% ऑफ 100 इज 25, तो 125 ये new CP. And selling price remain same. Again guys new CP plus profit is new SP, but guys question ने क्लियर बोल दिया सेलिंग प्राइस रिमेन सेम, यानी जो यहाँ पे है वही यहाँ पे है 420। तो गाइस अब मुझे बताओ 125 में प्रॉफिट आपको क्या दिख रहा है, ये स्ट्रक्चर सीपी में प्रॉफिट ऐड हुआ तब जाके एसपी मिला, और मुझे सीपी पता है 125, उसमें कुछ तो प्रॉफिट ऐड हुआ है तब जाके 420 मिला है। तो अब आप ही देख लो ना कि 420 में क्या, सॉरी 125 में क्या ऐड हुआ सो जाके 420 मिला है। गाइस, गाइस 125 में क्या ऐड हुआ होगा तो जाके मुझे 420 मिला है। क्या 295 करेक्ट है? देख लो, 5 5 10, ये 11 और एक कैरियर 12 आया और एक कैरियर बराबर 4 कर लो। 125 प्लस 295 420 होता है कि नहीं? होता है। इसका मतलब मुझे प्रॉफिट कितना मिला गाइस? 295। और क्वेश्चन ने बोला है find the percent of profit over selling price. क्या बोला है क्वेश्चन ने? Approximately what percent of the selling price is profit. मतलब उसने आपको प्रॉफिट का परसेंट पूछा इस सेकंड सिचुएशन में, लेकिन ओवर सेलिंग प्राइस बोला है। मैंने कहा ना क्वेश्चन ने जो बोला है उसको रिस्पेक्ट करो। प्रॉफिट परसेंट लॉस परसेंट हमेशा सीपी पे अप्लाई होता है। वेन एवर क्वेश्चन साइलेंट हम सीपी पे ही लेंगे। प्रॉफिट परसेंट लॉस परसेंट अगर निकालना है तो मैंने आपको फॉर्मूला भी बोला है कि मेंशन करो चाहे ना करो, प्रॉफिट हमेशा सीपी पे ही निकलता है। लेकिन ये कब? जब क्वेश्चन साइलेंट है। बट अगर सामने से वो बोल रहा है कि उसको परसेंट निकालो प्रॉफिट का ऑफ द सेलिंग प्राइस, यानी सेलिंग प्राइस पे, तो डिनोमिनेटर में गाइज अब मुझे कॉस्ट प्राइस लेकर चलेगा नहीं। ये तो जनरलाइज फॉर्मूला है, है ना, ये फिक्स फॉर्मूला है जब नथिंग इज गिवन। बट जब उसने सामने से बोल दिया उसको प्रॉफिट परसेंट चाहिए सेलिंग प्राइस का, तो मेरा फॉर्मूला क्या बन जाएगा? Profit in terms of rupees जो ये आया upon selling price into hundred, खत्म। तो प्रॉफिट है 295, सेलिंग प्राइस है 420 इंटू 100, सॉल्व कर लो, 0 0 कटा, तो आपको कितना मिला? यहाँ हम अगर डिवाइड कर ले तो सबसे पहले तो हम 3 से डिवाइड कर सकते हैं, 3 से डिवाइड हो रहा है, पहले तो इसको कर लेते हैं यार, चलो 2, ये हुआ 21, ये हुआ 5, तो 295 इंटू 5 कितना हो गया? 25, Forty seven one four seven five divide by twenty one. So guys twenty one seven jar and twenty one zero, मतलब seventy point something, seventy point something. और वैसे भी देखो क्वेश्चन ने अप्रॉक्सीमेटली वर्ड यूज किया है, मतलब गारंटी है कि आपका आंसर एग्जैक्ट मैच नहीं होगा ऑप्शन से, लेकिन जो नियरेस्ट आंसर है उस पर टिक करो। तो यार 1475 अपॉन 21 करो, 70 पॉइंट समथिंग मिल रहा है, which is closest to 70%। 70% basic calculation, basic calculation आपने किया है गाइस, ठीक है। तो हाँ एक्चुअल फॉर्मूला ये है, बट समझा ना ये हमने क्यों यूज नहीं किया, क्योंकि क्वेश्चन ने सामने से बोला है कि उसको परसेंट निकालो, किस पे, सेलिंग प्राइस पे, किसका, प्रॉफिट का, वो भी कौन से सिचुएशन में, सेकंड वाली। फर्स्ट सिचुएशन का प्रॉफिट परसेंट तो उसने दे ही दिया ना 320%, उसी को तो हमने अप्लाई किया, तो फर्स्ट सिचुएशन का थोड़ी बोलेगा, सेकंड का। चमका का इस क्वेश्चन कितना इजी था। प्रॉफिट पता था 320%, तो मैंने पहले तो कॉस्ट मान लिया, कॉस्ट 100 लिया, उसका 320% यानी 320 होता है, ऐड करके मुझे मिला सेलिंग प्राइस। ये हुई ओरिजिनल सिचुएशन। अब न्यू सिचुएशन में क्या हो रहा है, क्वेश्चन बोल रहा है कॉस्ट मैंने 25% से बढ़ा है, यार 100 का 25% 25 ही होता है, तो बढ़कर कितना हुआ 125, और सेलिंग प्राइस रिमेन सेम, तो सेलिंग प्राइस जो का त्यों रही, एज इट इज रही। और गाइज ढांचा आपको पता है, structure CP plus profit is SP. CP मुझे मालूम है 125, समझ गए, सेलिंग प्राइस पता है 420, तो गाइज आपको क्या दिख रहा है कि 125 में कुछ तो ऐड हो रहा है तब जाके 420 मिल रहा है, तो 125 में क्या ऐड करूँ तो 425 मिले, अ, 420 मिलेगा, तो 125 में 295 ऐड करना होता है गाइज, है ना, क्या ऐड करूँ तब जाके ये मिलेगा, तो देख लो ये उधर जाके माइनस हुआ, 295 ऐड करना होगा, समझे ना। 125 यानी कॉस्ट प्राइस मैं कितना प्रॉफिट ऐड करूँ तब जाके मुझे ये 420 सेलिंग प्राइस मिल रही है। तो बस P as it is 125 उधर जाके माइनस 295, तो ये मिला आपको प्रॉफिट। बट अगेन गाइज ये प्रॉफिट किसमें है, रुपीस, क्वेश्चन ने परसेंट में पूछा है, तो प्रॉफिट परसेंट कैसे निकालते हैं, profit upon CP into 100, but question ने प्रॉफिट परसेंट में पूछा है ऑफ द सेलिंग प्राइस, तो फॉर्मूला और थोड़ा बदल गया, profit upon SP into 100। Profit मिल गया था, एसपी मालूम है <laughs> दोनों सिचुएशन में सेम ही है, इंटू 100। सॉल्व किया, पहले 0 0 कटा, फिर 2 2 से डिवाइड किया, या 5 और 25, सो 295 इंटू 5 आ गया 1475, है ना, 295 इंटू 5 आया 1475 डिवाइड बाय 21, ये आया 70 point something which is 70 only, closest to, ठीक है। तो गाइज यहाँ पे अलर्ट रहना पड़ेगा कि उसने क्या दिया है, अगर कुछ नहीं बोला तो सीपी पे निकाल लो बिंदास, लेकिन जब वो सामने से बोल रहा है एसपी तो एसपी यूज करो। <clears throat> तो आई होप आपको क्लियर हुआ होगा गाइज अब तक की कहानी क्या होता है एसपी, सीपी, profit Loss. अब हम देखते हैं मार्क प्राइस और Discount क्या। तो यस गाइज, अब सबसे पहले तो मार्क प्राइस समझो। मार्क्ड प्राइस।
मार्क्ड प्राइस। गाइज इसको कई सारे नाम है, एग्जाम में उसको कई सारे नाम से रिप्रेजेंट किया जाता है। इसको कभी कभार एमपी भी बोला जाता है, मार्क्ड प्राइस का शॉर्ट फॉर्म, एमआरपी। अब एमआरपी सुनकर आपको थोड़ा बहुत दिमाग की बत्ती जली होगी, अच्छा सर एमआरपी, हाँ इस चीज़ से तो हम फैमिलियर है, है ना। एमआरपी, टैग प्राइस, <clears throat> क्या क्या नाम है पहले तो मैं आपको बताता हूँ। Printed price, quoted price, quoted price, then catalogue price, catalogue price, ये सारे उसके नाम है गाइस। तो एग्जाम में क्वेश्चन में अगर उसने catalogue price, quoted price, printed price, tag price, MRP, इनमें से कुछ भी यूज किया तो समझ जाओ वो मार्क प्राइस की बात कर रहा है, ठीक है। अब मार्क प्राइस मतलब क्या है यार, आप मान लो कहीं बड़े से एक, अ, शोरूम में चले गए शर्ट खरीदने, और वहां पर मान लो उस पर जो टैग लगा था, देखो समझ गए, टैग, जो टैग उस पर लगा होता है, या जो एमआरपी प्रिंट थी, एमआरपी प्रिंटेड थी, ठीक है, वो थी मान लो दो हज़ार, <clears throat> दो हज़ार, ठीक है। लेकिन गाइस जरूरी है कि जो प्रिंटेड प्राइस होती है हम उसी में लेते हैं, नहीं ना, हम पूछते हैं ना भाई कुछ Discount है क्या, फिर सामने वाला हमें Discount देता है, है ना। हमने चाचा का मामा का कुछ तो रिलेशन निकाल लिया, तो उसने बोला अच्छा दो हज़ार है लेकिन तू तो मेरा इसका इसका भतीजा है, तो चल एक काम कर, तेरे को मैं Discount दे रहा हूँ दस परसेंट, है ना, दस परसेंट का Discount. तो गाइस दस परसेंट ऑफ टू थाउजेंड कितना होता है सर, वहाँ तो हमारा कैलकुलेशन मस्त काम कर जाता है, है ना, शॉपिंग में। सो टेन परसेंट ऑफ टू थाउजेंड टू हंड्रेड, और ये परसेंट निकालने की ट्रिक हमने परसेंटेज में सीखी है, जिन लोगों ने पिछले क्लासेस मिस किए क्वांट के प्लीज देख लेना। सो गाइज ये हो गया एटीन हंड्रेड, ये कितना आ गया एटीन हंड्रेड, खत्म। और इसको बोला जाता है सेलिंग प्राइस उस बंदे की। गाइज यहाँ पे हम सिर्फ किसके पॉइंट ऑफ व्यू सोचते हैं, सेल्समैन के, ट्रेडर के, डीलर के, शॉप ओनर के, बिजनेसमैन के। कस्टमर के पॉइंट ऑफ व्यू मत सोचो। यहाँ पे आप बोलोगे सर ये सेलिंग प्राइस कैसी हुई, ये तो मेरे जेब से गई ना। अरे आप तो कस्टमर थे, हमें आपके पॉइंट ऑफ व्यू नहीं सोचना है। जिसका वो बिजनेस है, जो दो हज़ार का शर्ट बेचने निकला है, हम उसके पॉइंट ऑफ व्यू सोच रहे हैं। तो गाइज वो जो ट्रेडर है, जो डीलर है, उसने कितने का प्राइस लगाया था, एमआरपी टैग प्रिंटेड दो हज़ार का, फिर उसने दो सौ का Discount दिया, इसका मतलब उसके जेब में कितना गया, यानी उसका सेल कितने का हुआ, उसके जेब में गया ना। दो हज़ार में से दो सौ भले ही हटा भी दिए Discount, तो अठारह सौ जो कस्टमर उसको देगा, एटीन हंड्रेड जो कस्टमर उसको देगा, वो उसके जेब में गया। जो चीज़ जेब में गई, जो चीज़ उसके पास आई है पैसा, वो सेल होता है, सेलिंग प्राइस, है ना। तो गाइस मार्क प्राइस, आपने एक ढांचा देखा था <clears throat> CP plus profit is SP, दूसरा ढांचा देखा था <clears throat> सीपी माइनस लॉस इज एसपी, और इस टॉपिक का, यस, इस टॉपिक का आखिरी ढांचा फॉर्मूला में मत जाओ, फॉर्मूला जितना करोगे फिर कम पड़ेगा और वो भी सिलेक्टिव क्वेश्चन के लिए काम आएगा, लेकिन आपको अप्रोच पता है अजम्पशन वाला, ठीक है। बस जितनी बातें पता होनी जरूरी है मैं आपको बता रहा हूँ। एक तो ये ढांचा प्रॉफिट का, एक लॉस का, तो प्रॉफिट का हो गया, लॉस का हो गया नौ। तीसरा और लास्ट ढांचा Discount का। Discount का ढांचा कैसे बना? Mark price minus discount is SP. मतलब देख रहे हो गाइस, यहां पर भी हम किस पे आते हैं? एसपी पे, CP plus profit SP, CP minus loss SP. यहां पर भी mark price minus discount SP. क्यों क्यों एसपी है? क्योंकि हम डीलर ट्रेडर के पॉइंट ऑफ व्यू सोच रहे कि भाई उसका शर्ट था दो हजार रुपए का, उस पर टैग लगा था दो हजार, उसमें उसने दो सौ का Discount दिया, यानी उसके जेब में दो हज़ार में से दो सौ अगर उसने कम भी लिए कस्टमर से तो भी उसके जेब में कितना जा रहा है? अठारह सौ, यानी अठारह सौ क्या हुआ उसका सेल, सेलिंग प्राइस है ना। भले ही वो कस्टमर को अठारह सौ में पड़ा, वो कस्टमर का कॉस्ट, बट हमें पूरे चैप्टर में किसके पॉइंट ऑफ व्यू सोचना होता है? ट्रेडर के, डीलर के, कस्टमर नहीं, ट्रेडर के। तो यस, उसके जेब में कितना गया डीलर के, जिसने 2000 की टैग लगाई थी उसके जेब में 1800 गया, तो उसका सेल हुआ 1800 का, Discount माइनस करने के बाद। चलो एक एग्जांपल मैं देता हूँ। मान लो आ, <clears throat> एक शर्ट को मैंने बेचा एक सौ अस्सी रुपए में, एक शर्ट को मैंने बेच लिया एक सौ अस्सी रुपए में, और वो भी दस परसेंट का Discount देने के बाद, दस परसेंट का Discount देने के बाद, तो बताओ मार्क प्राइस क्या रही होगी। देखो जब प्रॉफिट होता है, जब लॉस परसेंट दिया होता है, प्रॉफिट परसेंट दिया होता है, आपने देखा, तब क्या पूछा जाता है? कॉस्ट प्राइस, क्योंकि प्रॉफिट और लॉस से कौन जुड़े हुए हैं? कॉस्ट प्राइस। लेकिन जब Discount परसेंट दिया है तो क्या पूछा गया है? मार्क प्राइस, क्योंकि Discount मार्क और सेलिंग प्राइस का आपने एक रिलेशन देखा है, mark price minus discount is selling price. Guys एक रूल मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था कि profit percent and loss percent जब भी क्वेश्चन साइलेंट है किस पे अप्लाई होगा? सीपी पे। जब भी क्वेश्चन साइलेंट है, अदरवाइज उसने कुछ बोला है तो वो हम रिस्पेक्ट देंगे, लेकिन जब भी साइलेंट है सीपी पे। उसी तरह आप दूसरा रूल याद रखो, Discount परसेंट हमेशा हमेशा मार्क प्राइस पे अप्लाई होगा। अगर क्वेश्चन कुछ, हाँ क्वेश्चन अगर बोल रहा है कि Discount उसको सेलिंग प्राइस पे मिला है तो रिस्पेक्ट दो, लेकिन अगर कुछ नहीं बोल रहा है, जो जनरली नहीं बोलेगा, Discount के केस में तो बोलता ही नहीं है। प्रॉफिट या लॉस में तो भी आपने देखा कभी कभार बोल देता है कि प्रॉफिट परसेंट सेलिंग प्राइस पे निकालो, ठीक है, लेकिन Discount के केस में बोलता ही नहीं है। तो गाइज याद रहे, Discount परसेंट हमेशा मार्क प्राइस पे अप्लाई होगा when ever question is silent. कुछ उसने सामने से कंडीशन दी है तो रिस्पेक्ट दो, अदरवाइज Discount परसेंट हमेशा मार्क प्राइस पे। सो गलती से भी अगर वापिस आप में से किसी ने सोचा होगा हम दस परसेंट एक सौ अस्सी का ले लेंगे, रुक जाओ, दस परसेंट एक सौ अस्सी का नहीं ले सकते। दस परसेंट Discount है जो हमेशा किस पे अप्लाई होगा? मार्क प्राइस का। सर मार्क प्राइस तो नहीं पता, तो आपको मालूम है ना क्या करना होता है, जब जब जो चीज़ नहीं पता ले लो हंड्रेड बराबर, तो मार्क प्राइस मैंने हंड्रेड ली, अब Discount परसेंट दस परसेंट, अब वो किस पे अप्लाई होगा? मार्क प्राइस पे, तो हंड्रेड का दस परसेंट दस ही होता है, इसीलिए हंड्रेड लिया, इजी है ना। और mark price minus discount is selling price. But guys again ये जो स्ट्रक्चर बना किसका बना? अजम्पशन।
अजम्पशन का। तो मेरे अजम्पशन के अकॉर्डिंग सेलिंग प्राइस कितनी आई है? 90, जो कि क्वेश्चन ने एक्चुअल में कितनी दी है? 180। तो अगर 90 180 के बराबर है तो उसने पूछा है मार्क प्राइस, तो मेरे अजम्पशन के हिसाब से जो 100 है वो एक्चुअल में कितना, निकाल लो एक्स। समझा? अजम मुझे अगर Discount परसेंट पता है तो मार्क प्राइस 100 ले लिया, Discount उसी पे अप्लाई हुआ, 10% ऑफ 100 इज 10, और हमेशा यहाँ तो माइनस होता है, mark price minus discount is SP, तो एसपी हमें मिला 90। तो अजम्पशन के हिसाब से मुझे सब मिल गया है। तो मेरा अजम्पशन बोल रहा है सेलिंग प्राइस 90 जो एक्चुअल में 180 है, तो मेरा अजम्पशन जो 100 मार्क प्राइस बोल रहा है एक्चुअल में कितना, बस क्रॉस मल्टीप्लाई कर लो, सेम वही अजम्पशन वर्सेस एक्चुअल में ये उतना तो वो कितना, यूनिटरी मेथड। अब यहाँ तो क्रॉस मल्टीप्लीकेशन भी करने की जरूरत नहीं, आप देख रहे हो ये 90 का डबल है तो यहाँ 100 का डबल ले लो। जब ऐसा पैटर्न बनता है ना तो अपना टाइम बचाओ, हालांकि क्रॉस मल्टीप्लाई भी करोगे तो आंसर वही आएगा। डायरेक्ट पैटर्न देखो यहाँ पे क्या हुआ है, 90 का डबल तो इधर 100 का डबल, 200 आंसर आएगा, 200 आंसर आएगा। चाहे तो क्रॉस मल्टीप्लाई से क्रॉस चेक कर लो, 90 into x, ninety x and 100 into one eighty, eighteen thousand, so 0 से 0 कटा, x is equal to 1800 upon 9, कर लो डिवीजन, 200 मिला। और ये x मतलब ही क्या था, actual mark price is equivalent to, जो कि 100 है अजम्पशन में, वो एक्चुअल x यानी कि 200, यानी कि 200। तो खत्म गाइज, ये तीन ढांचे याद रखो। जब भी क्वेश्चन प्रॉफिट देगा CP plus profit is SP, जब भी लॉस देगा CP minus loss is SP, और जब भी Discount देगा mark price minus discount is SP. और सिंपली क्या करना होता है, अजम्पशन, अपनी दुनिया बनाओ, रियलिटी से कंपेयर करो using unitary method. Come on guys, देख लो question. A shopkeeper allows a discount of 12.5%, discount दे दिया, Discount दे दिया 12.5%। जो जो चीजें दिए लिख लो, जो जो चीजें दी लिख लो, और फिर हमारे पास वो ढांचे हैं हम उसको यूज करेंगे। सो शॉपकीपर ने साढ़े बारह परसेंट का Discount दिया ऑन द मार्क प्राइस। ये नहीं भी बोला होता तो हमें चलेगा, ये देने की नहीं ज़रूरत थी क्योंकि जब Discount दिया है तो मार्क प्राइस पे ही अप्लाई होगा। हाँ, अगर सेलिंग प्राइस पे करना होता उसको तो वो मेंशन करना ज़रूरी था, लेकिन मार्क प्राइस पे नहीं भी मेंशन किया है तो हमें पता है Discount मार्क प्राइस पे होता है। तो शॉपकीपर साढ़े बारह परसेंट का मार्क प्राइस पे Discount देता है and makes a profit of, देखो प्रॉफिट परसेंट दे दिया है बीस percent. If article cost the shopkeeper, cost price दे दिया है 210, क्वेश्चन बोल रहा है फाइंड द मार्क प्राइस, है ना, what price must be marked, marked यानी मार्क प्राइस। अब गाइज मैंने आपको तीन ही ढांचे बोले ना, एक प्रॉफिट का बोला, एक लॉस का बोला, एक Discount का बोला है। CP plus profit is SP, CP minus loss is SP, mark price plus minus discount is SP. अब मुझे बताओ यहाँ पे कौन कौन से ढांचे यूज होंगे। यहाँ पे Discount दिया है यानी ये वाला, एंड प्रॉफिट दिया है यानी ये वाला, तो इसकी जरूरत नहीं है, खत्म। लॉस वाले की जरूरत नहीं है, बस दो ढांचे यूज करेंगे गाइस हम।
सबसे पहले कौन सा प्रॉफिट वाला जो कि होता है CP plus profit is SP, दूसरा Discount वाला जो कि होता है mark price minus discount is SP. अब देखो क्या क्या चीजें दिए रख दो। सीपी पता है इस बार, क्या बात है, इस बार हमें सीपी एज्यूम करने की जरूरत नहीं है गाइस, एक्चुअल सीपी पता है, उस पर हम एक्चुअल परसेंट अप्लाई करेंगे और एक्चुअल सेलिंग प्राइस निकालेंगे। अजम्पशन वाली तो तब मिलती है ना जब हम शुरुआती अजम्पशन से करते हैं। इस बार कॉस्ट प्राइस मेरे पास एक्चुअल है 210, उसमें प्रॉफिट परसेंट ऐड कर दो, कितना 20%। अगेन आपको मालूम है प्रॉफिट परसेंट किस पे अप्लाई होता है, सीपी पे, तो 20% ऑफ 210 42 है ना। सब सीखे हो आप परसेंटेज में, यू परसेंट निकालना, 10% किसी, मान लो आपको 210 का 10% निकालना है तो क्या सिखाया है, आखिरी डिजिट के पहले डेसिमल, लास्ट डिजिट के पहले डेसिमल। तो यहाँ पे अगर मैं डेसिमल दे दूं, 210 का लास्ट डिजिट है 0, उसके पहले डेसिमल यानी 21, 21 क्या हुआ, 21 हुआ 10%, बट मुझे 20% चाहिए, तो 10% अगर 21 है तो 20% कितना होगा, डबल ले लो ना 42, और इनकी एडिशन हो गई गाइस 252। अब ये सेलिंग प्राइस कौन सी सेलिंग प्राइस है गाइस, ये selling price actual selling price है। अब आ जाओ सेकंड ढांचे पे, मार्क प्राइस मुझे मालूम है नहीं, मार्क प्राइस अननोन है, निकालने बोला है तो मार्क प्राइस 100 ले लेता हूँ, बराबर। और ये अजम्पशन है, ये अजम्पशन शुरुआत ही अजम्पशन से कर रहा हूँ। अब उस पर Discount कितना बोला है, 12.5%। Discount हमेशा क्या करना होता है, माइनस, तो 12.5% ऑफ 100, मैंने कहा है Discount परसेंट हमेशा किस पे अप्लाई होगा, मार्क प्राइस पर। सो मार्क प्राइस नहीं पता थी इसलिए 100 लिया, उसका 12.5% 12.5 होता है। अब ये डिफरेंस आया 87.5। बट गाइज ये सेम आर्टिकल की सेलिंग प्राइस यहाँ पे 252 दिख रही है, सेम आर्टिकल की सेलिंग प्राइस 87.5 दिख रही है। भाई ऐसा क्यों? अरे ये एक्चुअल है, ये एक्चुअल है क्योंकि एक्चुअल फिगर से निकला है, ये अजम्पशन वाली है क्योंकि शुरुआत ही अजम्पशन से हुई है। और फिनिश, अगर हमारे पास अजम्पशन और एक्चुअल वाली चीज़ है तो हम लास्ट में क्या करते हैं, यूनिटरी मेथड। अजम्पशन के हिसाब से जो सेलिंग प्राइस है, अजम्पशन के हिसाब से जो सेलिंग प्राइस है वो कितनी, 87.5, जो एक्चुअल में 252 है, जो एक्चुअल में 252 है। तो मुझे बताओ उसने मार्क प्राइस पूछा है तो अजम्पशन के हिसाब से मार्क प्राइस जो 100 है एक्चुअल में कितना, finish. Assumption versus actual unitary method. Cost price पता था, प्रॉफिट पता था, दोनों से हमें प्रॉफिट परसेंट अप्लाई किया कॉस्ट पे, एक्चुअल सेलिंग प्राइस मिली। मार्क प्राइस नहीं मालूम था, 100 लिया, उस पर Discount परसेंट पता था, माइनस किया, हमें सेलिंग प्राइस मिली, लेकिन शुरुआत अजम्पशन से इसलिए मिली अजम्पशन वाली। और फिर दोनों में यूनिटरी मेथड। अजम्पशन के हिसाब से सेलिंग प्राइस 87.5, वो एक्चुअल में 252 है, तो अजम्पशन की जो मार्क प्राइस 100 है एक्चुअल में कितना, बस क्रॉस मल्टीप्लाई कर लो यार, 87.5 एक्स 25200, तो एक्स मिला 25200 अपॉन 87.5। चाहे तो डेसिमल हटाने के लिए ऊपर नीचे 10 10 से मल्टीप्लाई कर लो, तो 25200 तो थे ही, एक जीरो और क्योंकि 10 से मल्टीप्लाई किया तो नीचे का डेसिमल हट गया। अब डिवाइड कर लो, 25 थ्री जार, 25 फाइव जार, बराबर, नाउ 25 वन जार, 0 0 8 0। अगेन।
थर्टी फाइव आया है तो मैं सेवन से डिवाइड कर लूँ, यहाँ पे सेवन वन ज़ार थ्री ज़ीरो, सेवन फोर ज़ार सेवन फोर ज़ार, तो one four four zero upon five. Guys one four four zero upon five कितना आया, ये आया टू, फिर एट बराबर टू फोर, सॉरी देख लो ये कितना आया है one four four zero upon five, तो ले लो ये टू, फोर पे फोर एट, अगेन फोर पे four eight, two eighty eight, two eighty eight सही था, टू एट ही सही था, करेक्ट, टू एट एट सही था, मुझे टू फोर लगा नहीं, टू एट एट करेक्ट है। चमका गाइस, कोई डाउट किसी को? हलवा क्वेश्चन क्या करना होता है, अब तक आपने सिर्फ profit loss S P C P, profit loss S P C P उसी में खेला, लेकिन उसमें भी आपने अच्छे क्वेश्चन देखे, अच्छे लेवल के देखे। ये घूमे फिरे हुए क्वेश्चन, दो सेल्समैन, एक सीपी पे निकाल रहा है, एसपी पे निकाल रहा है, कोई फर्क नहीं पड़ा। जितनी बातें दी थी सब आपने अजम्पशन से निकाल ली, और उसने कुछ तो एक रियल हिंट दी थी, तो आखिरी में आपका अजम्पशन और उसका रियल, आपने यूनिटरी मेथड ले लिया, ये इतना तो वो कितना जो मैं पूछा है। सेम एक क्वेश्चन में आपने देखा था कि भाई कॉस्ट प्राइस भी बढ़ रही है, सेलिंग प्राइस सेम, तो नया प्रॉफिट आया और वो प्रॉफिट परसेंट कितना ओवर सेलिंग प्राइस। अब यहाँ पे तो चीज़ें और ज़्यादा हो गई, प्रॉफिट कॉस्ट सेलिंग प्राइस ये तो थी ही, साथ में मार्क प्राइस Discount भी आ गया, कोई दिक्कत नहीं है। ऐसे क्वेश्चन का थीम क्या है, सब गिवन डेटा लिख लो। एसपी दिया था, सीपी दिया था, प्रॉफिट परसेंट दिया था, Discount परसेंट दिया था, लिख लिया, मार्क प्राइस पूछा था। और अब देखो कौन किसके फैमिली में, कौन किसके ढांचे में आता है। तो सीपी और प्रॉफिट का एक ढांचा है, CP plus profit is SP, और इन दोनों का एक ढांचा है। तो जहां सीपी एक्चुअल पता है वहां एक्चुअल प्रॉफिट अप्लाई किया, एक्चुअल एसपी मिली। जहां मार्क प्राइस अजम्पशन से शुरू किया वहां अजम्पशन वाली सेलिंग प्राइस मिली, और आखिरी में वही घिसा पीटा, ये इतना वो कितना, 87.5 अजम्पशन, एक्चुअल में 252 है, तो 100 वाली मार्क प्राइस अजम्पशन एक्चुअल में कितना, क्रॉस मल्टीप्लाई किया, बाकी तो चीज़ आपके पास है। एक्स निकालना, इधर डिवाइड कर लिया 87.5 से, 10 10 से मल्टीप्लाई करो सो that decimal हट जाएगा। फिर 25 25 से डिवाइड किया, यहाँ मिला 35, यहाँ मिला 10080। अगेन यहाँ 35 था, यहाँ 10080 था, 7 7 से डिवाइड किया, यहाँ 5 आया, 1440 आया, दोनों को फाइनली डिवाइड किया, 288 is the mark price. खत्म रे। तो गाइज ये रहा अब आपके लिए क्वेश्चन जो कि आपके लिए है होमवर्क, सबने आंसर देना है, मैं आपको शुरुआत करके दे रहा हूँ, सबने आंसर देना है। A shopkeeper buys an article, buys an article जैसे उसने बोल दिया, ये हुआ 650, ठीक है। बाइज एन आर्टिकल, बाइज मतलब क्या, कॉस्ट, कॉस्ट हो गया 650। Marks it for sale at a price that gives him 70% profit. और उसने मार्क प्राइस कैसे डिसाइड करी गाइस, देखो marks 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 word आ गया, मतलब बात हो रही है मार्क्स प्राइस की। So marks it for a sale at a price, तो मार्क प्राइस यानी उस पर टैग कितने का लगाया, प्रिंटेड प्राइस कितने की लगाई, ऐसी लगाई जो उसको 70% प्रॉफिट दे रही है उसके कॉस्ट पे, तो उसका कॉस्ट है 650, उस पर 70% ऐड कर दो, है ना, उसका सेवेंटी परसेंट ऐड कर दो, तो guys six fifty plus seventy upon hundred into six fifty, solve कर लो, जीरो से जीरो कटा, फाइव टू ज़ार, फाइव थर्टीन ज़ार एंड टू थर्टी फाइव ज़ार, ठीक है, या फिर सीधा आपका यहाँ पर भी दो दो जीरो तो डायरेक्ट ही कट रहे थे, तो एनीवेज कैसे भी, अ, thirty, thirteen five ज़ार sixty five, six carrier and, uh, thirty nine six four fifty five. तो गाइस समझ रहा है बात को, उसने सेल कॉस्ट प्राइस आपको सिक्स फिफ्टी दे दी थी, बाइज मतलब कॉस्ट प्राइस, बाय बाइंग प्राइस यानी कॉस्ट प्राइस। फिर उसने उस पर टैग लगाने का सोचा, लेकिन क्या फॉर्मूला यूज किया कि मैं ऐसा प्राइस उस पर एमआरपी रखूंगा, ऐसी प्राइस की टैग रखूंगा जो मुझे अपने कॉस्ट पे सेवेंटी परसेंट प्रॉफिट दे, यानी सेवेंटी परसेंट बढ़ा के देना। तो उसका कॉस्ट है सिक्स फिफ्टी देखो, और प्लस है ना उतना बढ़ा के देना है ना उसको, तो सेवेंटी परसेंट ऑफ सिक्स फिफ्टी सॉल्व किया तो सेवेंटी परसेंट ऑफ सिक्स फिफ्टी देखो जीरो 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 कटा, सेवन इंटू सिक्सटी फाइव कर लो, फोर फिफ्टी फाइव आएगा। या मैंने जीरो से जीरो काटा, फाइव से इधर डिवाइड किया, फाइव से इधर किया, अगेन यहाँ पे थर्टीन आ गया, यहाँ पे टू था तो टू और सेवेंटी को भी डिवाइड कर लिया, seventy upon two thirty five, ये इन दोनों का प्रोडक्ट भी सेम ही आया, ठीक है। मतलब आप अगर सेवेंटी परसेंट ऑफ सिक्स फिफ्टी डायरेक्ट भी करते, जीरो से जीरो कटा, जीरो से जीरो कटा, सेवन इंटू सिक्स फिफ्टी फाइव कर लो, फोर फिफ्टी फाइव ही मिलेगा, ऐसे भी कर लो, है ना। तो गाइज अब मुझे बताओ उसका मार्क प्राइस कितना आ गया, उसके कॉस्ट पे सेवेंटी परसेंट प्रॉफिट देने वाला, तो उसके कॉस्ट पे सेवेंटी परसेंट प्रॉफिट कितना आया, फोर फिफ्टी फाइव प्रॉफिट देने वाला, तो ऐड कर लो वन वन जीरो फाइव बराबर one one zero five is the mark price. तो देखो कॉस्ट प्राइस पता है, मार्क प्राइस पता है। आगे ही however gives a discount of twenty percent, लो भाई साहब Discount परसेंट भी पता है बीस परसेंट। तो क्वेश्चन बोल रहा है find his actual profit percent made. और देखो क्वेश्चन ने इस बार क्या बोला है दोस्तों, ठीक है, वो Discount दे रहा है बीस परसेंट का ऑन द मार्क प्राइस, भाई Discount मार्क प्राइस पे होता है, कोई बड़ी बात नहीं। Calculate the percent profit made by the shopkeeper, कहीं पर भी बोला है percent profit over selling price नहीं ना, तो हमेशा जब भी परसेंट प्रॉफिट बोला है, सिर्फ परसेंट प्रॉफिट, तो किस पे निकलेगा, कॉस्ट प्राइस पे, ठीक है, कॉस्ट प्राइस पे ही निकलेगा। तो आई होप मैं कर ही लेता हूँ यार, अब बचा ही क्या है, है ना, ये क्वेश्चन में बचा ही नहीं कुछ। मार्क प्राइस पता है, Discount पता है, मुझे बताओ इनकी एक फैमिली है ना, अगर मार्क प्राइस और Discount पता है तो mark price minus discount is selling price. और मुझे इस बार गाइज एक्चुअल मार्क प्राइस पता है, क्योंकि ये मार्क प्राइस किससे निकली है, एक्चुअल कॉस्ट से। तो ये एक्चुअल कॉस्ट, इस बार अजम्पशन का कुछ खेल ही नहीं है, एक्चुअल कॉस्ट पता है, उसके उसमें सत्तर परसेंट मार्जिन ऐड करके मुझे एक्चुअल मार्क प्राइस मिली। अब उस एक्चुअल मार्क प्राइस जो कि वन वन जीरो फाइव है उसमें बीस परसेंट मैं Discount दे दूंगा।
बराबर बीस परसेंट Discount, तो इसका बीस परसेंट Discount कितना हुआ दो सौ इक्कीस, ठीक है। अब ये माइनस करने के बाद four eight eight, eight eighty four, eight eighty four ये मिला आपको सेलिंग प्राइस। और अगर मुझे सेलिंग प्राइस पता है, कॉस्ट प्राइस पता है, तो मेरा प्रॉफिट कितना? अरे मेरा अगर सिक्स फिफ्टी का कॉस्ट था और ये सब Discount विस्काउंट नोटंकी करने के बाद फाइनली मैंने कितने में बेचा एट एटी फोर। सिक्स फिफ्टी का कॉस्ट था, उस पर दिखावे के लिए ज़बरदस्ती मैंने सत्तर परसेंट मार्जिन ऐड करके इतना टैग लगा दिया उस पर, है ना, इतना एमआरपी लगा दिया। बट जब कस्टमर आता है तो मैं उसके साथ थोड़ा सा Discount Discount भी खेलता हूँ, उसको भी खुश करता हूँ कि चल तू भी क्या याद करेगा। बीस परसेंट Discount देकर फाइनली एट एटी फोर में बेचा ना। और प्रॉफिट हमेशा कैसे निकलता है, एस पी माइनस सी पी। ये तो दिखावा है, इसमें थोड़ी बेचा मैंने, ये तो सिर्फ दिखावा था, एक्चुअल बेचा एट एटी फोर में, लाया था सिक्स सिक्स, सिक्स फिफ्टी में। सो अगर मैं एट एटी फोर में बेचा सिक्स फिफ्टी का आर्टिकल, तो मेरा एक्चुअल प्रॉफिट रुपीज़ के फॉर्म में कितना हुआ टू थर्टी फोर। ये हुआ रुपीज़ के फॉर्म में, बट क्वेश्चन ने परसेंट के फॉर्म में पूछा है, तो प्रॉफिट परसेंट का फॉर्मूला क्या होता है, प्रॉफिट जो रुपीज़ के फॉर्म में है, कुछ नहीं बोला तो हमेशा नीचे सीपी रहेगा, इंटू हंड्रेड, जीरो जीरो कटा, तो thirteen five jar, thirteen one jar, thirteen eight jar, वो एटीन इंटू टेन, देखो यहाँ का टेन बचा है, eighteen into ten one eighty upon five, thirty six percent, thirty six percent is the final answer. चमका गाइस, सिंपल कॉस्ट प्राइस दे दी थी, उस पर सत्तर परसेंट एक्चुअल कॉस्ट प्राइस पे सत्तर परसेंट अबो जो फिगर मिलेगी उसने मार्क प्राइस डिसाइड करी है, तो सिक्स फिफ्टी का सेवेंटी परसेंट मार्जिन और ऐड कर दिया है ना, जितना भी उसके कॉस्ट पे उसको सेवेंटी परसेंट का मार्जिन दे वो उसका मार्क, मार्क प्राइस, तो ये उसका कॉस्ट, उस पर सत्तर परसेंट ऑफ कॉस्ट का मार्जिन ऐड करके ये मिल गया मार्क प्राइस। उसमें Discount, अब एक्चुअल मार्क प्राइस पता है तो बीस परसेंट हम किस पे लेंगे, उसी का लेंगे, तो twenty percent of one one zero five guys, twenty percent of one one zero कितना है फाइव। अगेन मुझे पता है टेन परसेंट कैसे निकाला जाता है, आखिरी डिजिट के पहले डेसिमल, है ना, आखिरी डिजिट के पहले डेसिमल, यह है टेन परसेंट निकालने का स्टाइल। तो ट्वेंटी परसेंट क्या होगा, उसका डबल, तो वन वन जीरो पॉइंट फाइव का डबल दो सौ इक्कीस, माइनस किया, ये मिली एक्चुअल सेलिंग प्राइस, खत्म। यानी फाइनली सब नौटंकी करने के बाद सिक्स फिफ्टी की चीज़ मैंने एट एटी फोर में बेची, यानी इतना मेरा प्रॉफिट है, तो profit percent is what, profit upon C P into hundred. That's it guys, ये था कहानी mark price, selling price, cost price, profit loss, discount की, है ना। बस ये थीम के साथ चलो, कोई आपको दस पंद्रह बीस फॉर्मूला करने की जरूरत नहीं, बस वो तीन थीम, कौन सी, CP plus profit is SP, profit के केस में, लॉस के केस में ये CP minus loss is SP, and mark price के केस में mark price minus discount is SP. और उसके बाद सबसे इंपॉर्टेंट वो अप्रोच कि जो भी क्वेश्चन दिया है अजम्पशन की एक दुनिया बनाओ, उसको रियलिटी से कंपेयर करो using unitary method, that's it. तो ये सारी चीज़ें आज हमने देखी है और इसी के साथ that's it for today session. इतना है profit loss फाउंडेशन, इतना समझ लिया तो आगे कैसे भी क्वेश्चन आने दो उसको निपट लेंगे गाइस, ठीक है। Thank you so much, मिलते हैं next session, bye bye, good day, take.